हमारी सुरक्षा के लिए वह भजन जो हम सभों के लिए दिया गया है भजन एकानबे हमारी हर परिस्तितियों के मध्यम में हर खत्रों के बीच में हमें सुरक्षा प्रदान करने वाला सांत्वना देने वाला भजन मैं आप सभी भाईयों और बेहनों को निवेदन करता हूँ कि आप इसे प्रती दिन सुने एवं मनन करे भजन सहीता एकानबे जो परमप्रधान के च्छाये हुए स्थान में बैठा रहे वह सर्वश्यतिमान की च्छाया में ठिकाना पाएगा मैं यहवा के विश्य कहूंगा वह मेरा शरन स्थान और गड़ है वह मेरा परमेश्वर है मैं उस पर भरोसा रखूंगा वह तुझे बहलिये के जाल से और महामारी से बचायेगा वह तुझे अपने पंखों की आड में ले लेगा और तु उसके परों के निचे शरन पाएगा उसके सच्चाई तेरे लिए ठाल और जीलम ठेहरेगी तु ना रात के भई से डरेगा और ना उस तीर से जो दिन को उड़ता है ना उस मरी से जो अंधेरे में फैलती है और ना उस महारोग से जो दिन दूपरी में उजाडता है तेरे निकट हजार और तेरी दाहिनी और दस हजार गिरेंगे परन्तु वह तेरे पास न आएगा परन्तु तु अपनी आखों से द्रिष्टि करेगा और दुष्टों के अंध को देखेगा है यहोवा तु मेरा शरन स्थान ठहरा है तुने जो परमप्रधान को अपना धाम मान लिया है इसलिए कोई विपत्ती तुझ पर न पड़ेगी न कोई दूख तेरे डेरे के निकट आएगा क्योंकि वह अपने दूटों को तेरे निम्मित आग्या देगा कि जहां कही तु जाए वे तेरी रक्षा करे वे तुझको हाथों हाथ उठा लेंगे एसा न हो कि तेरे पावों में पत्थर से ठेस लगे तु सीहं और नाग को उचलेगा तो जवान सीहं और अजगर को लताडेगा उसने जो मुझस से स्नेह किया है इसलिए मैं उसको छुडाऊंगा मैं उसको उचे स्थान पर रखूंगा क्योंकि उसने मेरे नाम को जान लिया है जब वख मुझको पुकारे तब मैं उसकी सुनूंगा संकट में मैं उसकी संग रहूंगा मैं उसको बचा कर उसकी महीमा बढ़ाऊंगा मैं उसको देरखायू से त्रिप्त करूंगा और अपने किये हुए उधार का दर्शन दिखाऊंगा Praise the Lord बढ़ा है